नमस्ते, वंदे मातरम, जय हिंद। आप सभी दर्शकों का इस चैनल पर स्वागत, वंदन, अभिनंदन है। इस निवेदन के साथ कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब करें। श्रीमान Sanjay जी उत्तर प्रदेश के Raibarrielly से हैं। आपका सवाल दिव्यांगता प्रमाण पत्र के साथ साथ राजस्थान प्रदेश में जो आरक्षण की व्यवस्था है उसको लेकर है। श्रीमान Sanjay जी ने एक कोई विज्ञापन आया था राजस्थान से, उस विज्ञापन के क्रम में आवेदन प्रस्तुत किया, आपने अपनी डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी लगाई, परंतु चूंकि आप स्पाइनल कॉर्ड के कारण दिव्यांग है, मेडिकल सर्टिफिकेट में यह नहीं लिखा हुआ था कि कौन सा भाग आपका अफेक्टेड है। जब विज्ञापन के क्रम में आवेदन करना था तो वहां पर जो उनके शरीर का भाग दिव्यांगता से प्रभावित था उस पर उन्होंने टिक कर दिया और बाद में विभाग के अनुचित प्रभाव में श्रीमान Sanjay जी ने एक एफिडेविट भी दिया कि यह त्रुटिवश मुझसे हो गया है। आप देखते हैं कि जो दिव्यांगता का विषय है यह स्टेट सब्जेक्ट है, सेंट्रल सब्जेक्ट है ही, परंतु स्टेट सब्जेक्ट है, इसलिए कि उनको इसका इंप्लीमेंटेशन करना होता है। कई मामलों में आप देखेंगे कि जो अन्य प्रदेशों की सरकारें हैं वे दूसरे प्रदेश के दिव्यांगजन को आरक्षण या बसों में यात्रा सुविधा है उसको मना कर देते हैं, यानी नकार देते हैं, नहीं देते। राजस्थान में भी इनके साथ ऐसा ही हुआ, लेकिन उत्तर प्रदेश इस मामले में धनी है। डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय है, वहां पर यह व्यवस्था है कि चाहे किसी भी प्रदेश का दिव्यांग बंधु क्यों ना हो, उसको सारी की सारी सुविधाएं प्रदत्त हैं, अनुमन्य है। श्रीमान Sanjay जी की दिक्कत यह है कि दिव्यांगता प्रमाण पत्र में कौन सा भाग इनका अफेक्टेड है, जो sub. category आती है वो लिखित नहीं होने के कारण जब ये आवेदन करते हैं तो sub. category नहीं उल्लिखित कर पाते और ये जो आवेदन सबमिट करने की बात होती है उससे वंचित रह जाते हैं। तो श्रीमान Sanjay जी, आपको याद होगा हमने एक वीडियो डाली थी, अपने भुवनेश्वर उड़ीसा के एक बंधु थे, उनका कीफोसिस का इशू था, बिल्कुल आप जैसा मामला था, उनकी समस्या का समाधान तो हो गया। आपका दिव्यांगता प्रमाण पत्र 2015 का है, अधिनियम 2016 में आया है। इतने दिनों तक आपने उस पर ध्यान नहीं दिया, परंतु फिर भी हमने जो वीडियो डाली है राजस्थान हाई कोर्ट की, उसके परिप्रेक्ष्य में अगर उनका चिंतन मंथन करें तो अभी भी आप इस इशू को रेज कर सकते हैं। एक रास्ता तो यह है कि आप अपने जिले के जो दिव्यांगता का बोर्ड है वहां पर अपनी सर्टिफिकेट के साथ जाएं, आवेदन दें और उसमें अपनी इस असुविधा का, जैसा अभी हमने पहले चर्चा किया, उल्लेख करते हुए रीअसेसमेंट के लिए निवेदन करें। अगर बोर्ड मान लेता है तो अच्छी बात है, अन्यथा की दृष्टि में अब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी बन चुकी है, उसके चेयरमैन अध्यक्ष District Collector हुआ करते हैं और District Collector जो हैं उत्तर प्रदेश में Aper Ayukt Divyangjan के शक्तियां उनमें निहित हैं। चूंकि आपके जिले का मामला है इसलिए जब आप उनको देंगे तो सीएमओ को वो डायरेक्ट करके आपका रीअसेसमेंट करा सकते हैं और तब जो कमी आपकी है, जो उन्होंने sub. category उल्लिखित नहीं किया है, उल्लिखित करते हुए सर्टिफिकेट जारी कर सकते हैं। मैं इसको और एलिबोरेट करूं, जैसे मेरे दोनों हाथ नहीं है, मैं लोकोमोटर कैटेगरी में तो आता हूं, लेकिन लोकोमोटर कैटेगरी में कौन सा बॉडी पार्ट हमारा अफेक्टेड है, लोअर लिम्ब या अपर लिम्ब? तो यहां पर डॉक्टर साहब को, जो बोर्ड है उनको भी लिखना चाहिए। जैसे मेरे केस में अपर लिम्ब है, आपके केस में जब आप बोर्ड के सामने जाएंगे तो अगर आपका पैर अफेक्टेड होगा तो लोअर लिम्ब में आएगा, अगर हाथ अफेक्टेड होगा स्पाइनल कॉर्ड की वजह से तो अपर लिम्ब में आएगा। आप समझा सकते हैं अपने बोर्ड को, अपनी बात को रख सकते हैं। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप अवश्य हमको कमेंट करके बताएंगे, हमें आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा और फिर इसके आगे आपके संघर्ष को बढ़ाने के लिए हम आपके साथ रहेंगे, आपको न्याय दिलाएंगे, इतना विश्वास अवश्य रखिए। इस विषय को मैं इसलिए रख रहा हूं ताकि इस तरह की समस्या हमारे अन्य दिव्यांगजन बंधु को अगर कहीं है तो वे भी इसी प्रक्रिया का उपयोग करके न्याय प्राप्त कर सकते हैं, अपने मेडिकल सर्टिफिकेट में इस तरह से मॉडिफिकेशन अमेंडमेंट करा सकते हैं। Sanjay जी की बात का समाधान हो गया होगा ऐसा मुझे लगता है। आज की बात यहीं तक, लेकिन हां, चलते चलते आपसे एक निवेदन, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नोटिफिकेशन के साथ नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन के साथ, और हां, लाइक शेयर कमेंट इसलिए करें ताकि जो जागरूकता अभियान में हम जुटे हुए हैं आपका सहयोग हमको मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।